हेलो दोस्तों तो चलिए आज हम बनाते हैं ग्रालीक ब्रेड। ये जो ब्रेड बनाए थे ना, मैंने पाव बनाई थी, हॉट डॉग जो बोली थी कि हॉट डॉग है तो उसमें जो बनाई थी बिना रिंग का, वही दो वाला मैंने ले लिया है, क्योंकि जो दो बचेगा तो उसमें हॉट डॉग बनाएँगे। तो ये जो बिना रिंग का था तो थोड़ा फ्लैट हो गया था तो इसे मैं काट लूँगी और काट के एक मतलब ब्रेड के साइज़ के काट लेंगे। पर जैसे मैं तिरछे काट रही हूँ, आपको वैसे ही काटना पड़ेगा, क्योंकि ग्रालीक ब्रेड ऐसे ही बनता है। तो मैं इसे पूरी स्लाइस काट के फिर आपको दिखाऊँगी, दोनों को काट लूँगी, क्योंकि मैं आज अपने बच्चों को लंच बना रही हूँ और मैंने बोला भी था कि रूम टेम्परेचर पर चार दिन रहता। मैं फ्रिज में रखी थी तो चार दिन हो गया था, तो देखिए ये बन गया। तो पूरी मैं कट कर ली, पूरा कट करने के बाद मैंने बोर्ड पर रख दिया। अब यहाँ दो चम्मच एक बाउल में मैं लूँगी बटर, दो चम्मच बटर लीजिए और ये ना लंच आप बच्चों को आराम से दे सकती हैं। इसे हेल्दी बनाना है तो पूरे आटे का बना सकती हूँ, इसमें कोई दिक्कत, मैंने उसमें ये भी बताया आटा का डालना हो तो आटा से बना सकते हैं। मैंने यहाँ लिया कम से कम एक चम्मच चिली फ्लेक्स, मैंने बटर लिया, चिली फ्लेक्स लिया और एक से डेढ़ चम्मच ओरिगानो लूँगी मैं और इसे मिक्स कर लेंगे। गार्लिक पाउडर डालिए, अगर आपके पास गार्लिक पाउडर नहीं है तो आप गार्लिक को चॉप्ड कर लीजिए बारीक बारीक। पर मैं अगर गार्लिक को चॉप्ड करूँ तो मेरे बच्चे नहीं खाते, इसलिए मुझे गार्लिक पाउडर रखना पड़ता है। फिर इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, एकदम अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। और जब तक ये कर रही थी तब तक मैंने ओटीजी को प्री हीटिंग पर लगा दी थी दस मिनट के लिए। अगर आपके पास ओटीजी नहीं है तब तावा को अच्छे से गर्म कर लीजिए, बहुत अच्छे से गर्म कर लीजिए, पर उसका गैस का फ्लेम हाई नहीं रहेगा। लो फ्लेम पे, जैसे आप लो फ्लेम पे केक को बेक करते हो ना तावा कढ़ाई पर, वैसे लो फ्लेम रहेगा। उसे अच्छे से दस मिनट गर्म होने दीजिए। मैं यहाँ ओटीजी में बेक कर रही हूँ, तो देखिए मैं क्या करूँगा, ब्रेड ले लूँगी और दोनों ब्रेड के आगे पीछे लगाना है, याद रहे इधर भी उधर भी दोनों तरफ लगाना है। और ये मेरी बेकिंग वाली ट्रे है, तो ब्लैक वाली फ़िलहाल खाली नहीं था, मैं इसी में लगाऊंगी। दोनों तरफ लगाना है, याद से लगाइए और तब जाके इसे फिल करिए। और बच्चों को दीजिएगा, आराम से रहेगी। और किसी भी अगर चाय के साथ खाना हो तो भी खा सकते हैं। तो देखिए मैं ऐसे करके टोटल लगा दूँगी, इसके ऊपर मैं चीज़ लगाऊंगी। आपको जो चीज़ लगाना हो तो लगाइए, नहीं लगाना हो तो मत लगाइए। थोड़ी सी मैं चीज़ डालती हूँ ना तो बच्चे शौक से खा लेते हैं। तो आपके पास प्रोसेस चीज़ हो तो प्रोसेस लगा लीजिए। मेरे पास फ़िलहाल प्रोसेस चीज़ था पर ऊपर वाले फ्रिज में रखा था, तो मैं मोज़रेला चीज़ मेरे पास अभी फ़िलहाल नीचे है तो मैं मोज़रेला चीज़ ले लूँगी। तो देखिए मैं बेकिंग ट्रे में पूरी पूरी जितनी स्लाइस थी मैं लगा दी। और ये मेरे पास मोज़रेला चीज़ है क्योंकि मेरे को पिज़्ज़ा का ऑर्डर आता रहता है तो मैं रखी रहती हूँ, तो फ़िलहाल मैं उसी को थोड़ा थोड़ा डाल दूँगी। और ये बच्चे देखते हैं तो खुश हो जाते हैं कि मम्मी ग्रालीक ब्रेड है। तो मैं टोटल पे थोड़ा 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 मोज़रेला चीज़ लगा दूँगी और इसे बेक करने के लिए मैं रख दूँगी 180 डिग्री पे प्री हीट पे रखूँगी कम से कम पाँच से सात मिनट, ज़्यादा नहीं, पाँच से सात मिनट में रखेंगे तो हो जाएगा, क्योंकि ये बेक हुआ है, अपनी पाव रेडी है। हॉट डॉग का जो पाव था वो मेरे पास रेडी था, तो ऐसे कर सकते हैं आप। तो ये बन जाएगा आपकी ग्रालीक ब्रेड। तो फटाफट आपको मैंने तावा पर भी समझा दिया कि तावा पर अगर करना हो तो सेम वैसे ही करना, पर दोनों तरफ, दोनों तरफ मैंने जो बटर का लगाया था ना, दोनों तरफ बटर गार्लिक का लगा लेना अच्छे से, तब जाकर उसे बेक करना।
तो देखिए मैंने बेक करने के लिए रख दिया था तो बेक भी हो गया। अब दोनों का लंच मेरा रेडी है यहाँ पे। अब दोनों को लंच में रख दूँगी, जैसे बेक होके आएगा मैं दोनों को लगा दूँगी और इसे खुला छोड़ दूँगी पाँच से दस मिनट। जब पूरी अच्छे से ठंडा हो जाएगा तब, नहीं तो गरम गरम डालेंगे ना तो पूरी सौगी हो जाएगी, तो फिर खाने में अच्छा नहीं लगेगा। तो बड़ी वाली बेटी के लिए बड़ा बड़ा पीस रख देती हूँ और छोटे वाले बेटे के लिए छोटे छोटे पीस रख देती हूँ। तो ऐसे करके मैं बना लेती हूँ। अगर आप देखिए आगे भी दिखाती हूँ, पीछे भी, दोनों तरफ बहुत अच्छा लगता है। चाय के साथ ऐसे स्नैक्स के साथ खा सकते हैं तब भी अच्छा लगता है। तो कमेंट करके बताएगा फ्रेंड कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। तो चलिए दोस्तों फिर कल मिलते हैं नई रेसिपी इसी टाइम पे। और हाँ, आपको कुछ और अलग सीखना है तो मुझे कमेंट करेंगी तो मैं आपको दिखा दूँगी। पर मैं जो है हॉट डॉग बनाया था मैं इसी चैनल पर पहले से अपलोड कर दी हूँ। तो फिर मिलते हैं कल।